अपको नमस्कार में गॉतम प्रपटेगवार पटना से हैं आपको थरी बेशकी की फ्लयट दिखारों ही आपका लिफ्ट का एरिया हो गया है यह एपका स्टेर्स हो गया है इसे आप एज़े गिष्ट्रूम बना सकते हैं साथ में बालकनी भी है इसकी लोगेसंग की बात की जाएथ यह गोला रोड़े पड़ता है बेली रोट से हार्लिस का डिस्टेंस 800 मिटर के आसपास में हो गया यह आपका लिविंग एरिया हो गया लिविंग एरिया के साथ में यह बालकनी संतल कि बालकनी काफी सपीपसा वालकनी है यह काफी सपाइब को सफस्igkeit जातर करें इधर से लुच करें चारी मचीब इस लोगड के शुद्यम के एधर mini से यह था सौड़न ज立ाष में अधर से कर सकते यह complex यह बेसिन लगा हुआ है किचिन के एरिया काफ़ी एस्पिसियस किचिन के एरिया है सारे फिटिंग फिल अच्छे कंपनी ब्रेंड का है यह जब और डाइनिंग एरिया हो गया इस सकेंड रूम इसके साथ पिर टैच वासरूम हुआ रूम किसाइज की वाद किया तो बड़ी रूम है लंसम 15-12 का रूम है यह यह आपका सखेंड रूम के साथ टैच वासरूम यह आपका इंडियन है वासरूम है यह आपका मास्टर बेट रूम रूम सारे अस्पेसियस है यह भी रूम की साइज लंसम 15-12 का रूम है यह इसकी साथ यह वासरूम एटैच यह वासरूम में सब आपको इसमें में जाता है फ्लोरिंग काफी बढ़ियां किया हुआ है वासरूम में भी और यह बालकनी इसमें भी स्लाइडर का पर्योग किया हुआ है यह बाहर से नहीं दिखेगा अंतर सिर्फ अंदर से बाहर दिखेगा यह बालकनी बहुत बड़ा है यह फरन्ट फेसिंग का फ्लैट है मुआ है लोकलेटरी आप देख सकते हैं असका सबसके वाल अपाटमेंट सही बने हुए आपको इस फ्लैट से कोई भी कोई भी हो रिडिटर तो आप हमसे पूश सकते हैं संपर्क कर सकते हैं पर आब भी वी संपर्क किलिए धन्यवाद ह को निचे दिसुटने मिल्याइगा नदेवा